हेलो friend, आप सब कैसे हैं? देखिए, आज रोटी से बनाई हूँ बहुत ही tasty milk cake. Milk cake बनाने के लिए तीन रोटी लिए हैं। ये रात की बची हुई रोटी नहीं है, सुबह का ही रोटी है। पहले से कढ़ाई में घी गरम थी, उसमें रोटी को तल लेंगे। आप चाहे तो बची हुई रोटी को भी बना सकते हैं इस तरीके से मिल्क केक। देखिए कितना अच्छी तरीके से रोटी फूल गई है। और इसको गोल्डन होने तक तलेंगे। रोटी को दोनों तरफ़ से तल लेंगे। एक बार इस तरीके से रोटी का मिल्क केक बना लेना friend तो हमेशा आपके यहाँ रोटी बनेगी तो ज़रूर बनाकर खाएँगे। और दो से तीन रोटी बचा कर ही रखेंगे अगर मीठा खाने की शौकीन है तो। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इसी तरीके से सारी रोटी को तल लेंगे। मीडियम आंच पर ही तलेंगे रोटी को। वीडियो अगर हमारी थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी friend तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा कि इस तरीके से रोटी को सभी लोग मिठाई बना सकें। देखिए तीनों रोटी हमारी तल गई है। अब इसको तोड़कर ठंडा कर लेंगे और एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें रोटी को पीस लेंगे। आप चाहे तो ज़्यादा रोटी को भी बना सकते हैं। पहले भी चैनल पर रोटी की रेसिपी डाली हुई है friend, जाकर देखिएगा। वो भी मिठाई का ही रेसिपी है। वो भी बहुत टेस्टी बनी थी। जाकर देख लीजिएगा। देखिए रोटी हमारी पीस गई है। अब एक कढ़ाई लिए हैं, उसमें एक कटोरी दूध डाले हैं। दूध पहले से उबली हुई थी। देखिए दूध हमारी गर्म हो गई है। अब उसमें शक्कर डाल देंगे। डेढ़ चम्मच बड़े चम्मच से शक्कर डाले हैं। और जो रोटी को पीस कर रखे थे उसको भी डाल देंगे। और डालकर इस तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए अच्छी तरीके से दूध को सुखा लेंगे। देखिए, देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। दो चम्मच के लगभग घी डालेंगे। पहले एक चम्मच डाले हैं, फिर एक चम्मच डालेंगे। घी डालने से ज़्यादा ही टेस्टी लगेगी। जब रोटी का मिल्क केक बना रहे हैं तो घी में ही बनाएँ, तेल में अच्छी नहीं लगेगी। दूध को अच्छी तरीके से सुखा लेंगे। आप हमारी वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं friend, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब दो से तीन इलायची कूट कर डाल देंगे।
इसी तरीके से चलाते हुए दूध को अच्छी तरीके से सुखा लेंगे। आज सुबह का तीन को रोटी बच गई थी तो सोचे क्या बनाएँ। तो देखिए इस तरीके से मिल्क केक बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी बनी है। मिल्क केक सेट करने के लिए इस तरीके का डब्बा लिए हैं। उसमें मिल्क केक को सेट कर लेंगे। इसको रोटी केक भी बोल सकते हैं। आप इसको क्या नाम देना चाहते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन बनी बहुत टेस्टी थी। अगर रोटी बच जाए तो ज़रूर बनाकर इस तरीके से खाइएगा। आप बनाइएगा तो हमें कमेंट ज़रूर करिएगा। देखिए इस तरीके से चम्मच से दबाते हुए अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे। देखने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। और खाने में तो टेस्टी है ही। रोटी तो रोज़ बनने वाली चीज़ है तो एक दो तीन तो बच ही जाती है। तो इस तरीके से ज़रूर बनाकर खाइएगा। देखिए अच्छी तरीके से सेट हो गई है। अब इसको निकाल कर आपको बता कर दिखाते हैं कितना परफेक्ट मिठाई बनी है। इस तरीके से निकाल लेंगे। अब बादाम से सजा देंगे। देखिए कितना अच्छी तरीके से सेट हो गई है। अगर वीडियो हमारी थोड़ी सी भी पसंद आए friend तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और कमेंट करके बताइएगा कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। इस तरीके से लंबे लंबे पीसेस में मिल्क केक जैसा काट लेंगे। कोई भी सोच भी नहीं सकता कि रोटी का इतना टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होगी। देखिए कितना दानेदार बनी है, तोड़कर भी बता रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनी है।